सन 1752 तक फर्रुखाबाद एक स्वतंत्र राज्य था। उस समय कानपुर,शाहजहाँनपुर, हरदोई जिलों का आधा भाग व इटावा, मैनपुरी व एटा का पूरा भाग, अलीगढ़ का कौड़ियागंज कस्बा फर्रुखाबाद राज्य में शामिल था। खुदागंज समधन में मुंशी नबलराय का अहमद खां द्वारा मारे जाने के बाद दिल्ली दरबार अहमद खां का दुश्मन हो गया। 5 जुलाई 1750 को सफदरजंग ने जलेसर में अहमद खां पर आक्रमण कर दिया। इस युद्ध में अहमद खां को विजयश्री प्राप्त हुई। सन 1751 में सफदरजंग ने फतेहगढ़ में दोबारा आक्रमण कर दिया। यहाँ अहमद खां की हार हुई। सफदरजंग ने 10 लाख रूपा और सांडी व पाली पर अधिकार बनाए रखने का प्रस्ताव रखा, किंतु खुद्दार अहमद खां ने इसे ठुकरा दिया। मराठा व मुगलों ने गंगा पार कर अहमद खां पर आक्रमण कर दिया। मल्हार राव का पुत्र खांडेराव चंगुल में फंस गया, किंतु अहमद खां ने मानवता का परिचय दिया और खांडेराव को सुरक्षित निकलने का रास्ता दिला दिया। डॉट डॉट डॉट। उधर अफगानिस्तान से अहमद शाह अब्दाली का दिल्ली सल्तनत पर हमला होने का अंदेशा था। कृतज्ञ मल्हार राव ने दिल्ली दरबार में बात कर अहमद खां से संधि का प्रस्ताव भेजा। 1752 में दिल्ली दरबार से संधि हो गई, जिसके अनुसार 15 लाख रूपा नजराना तथा कालिंदी के उत्तर का फर्रुखाबाद अहमद खां ने स्वीकार कर लिया। अवध सरकार के मुलाजिम उमराव गिरी गोसाई ने अहमद खां से नौकरी की गुजारिश की। अवध सरकार से विरोधाभास के बाद भी दयालु अहमद खां ने उसे मुलाजिमात में शामिल कर लिया। शुजाउद्दौला की तरफ से विरोध पत्र भेजा गया। जवाब में उमराव गिरी ने लिखा, नवाब साहब जान लें, गुणवान जहां जाता है उसकी इज्जत होती है। तिलमिलाकर शुजाउद्दौला ने अहमद खां को धमकी दी कि उमराव गिरी को अपमानित कर निकाल दिया जाए, अन्यथा राज्य को बर्बाद कर दिया जाएगा। प्रति उत्तर में अहमद खां ने लिखा, मैं खुदाबंद जो रहमो करीम है उसके सिवाय किसी से नहीं डरता। उसने दरबार में भरण पोषण की प्रार्थना की, मैं इसे अस्वीकार नहीं कर सकता था। शुजाउद्दौला ने पत्र पढ़कर युद्ध की आज्ञा दे दी। अहमद खां के मुहासिबों द्वारा परामर्श पाया गया कि दो ताकतों का टकराव ठीक नहीं। नवाब को बिना बताए एक पत्र लिखा गया, मैंने उमराव गिरी को आपसे अलग नहीं किया है, नहीं बेड़ियां डाल रखी है। इस पत्र को लेकर उमराव गिरी लखनऊ दरबार में चले गए। नवाब अहमद खां को जब पता चला तो सहृदय उदार नवाब को हार्दिक दुख हुआ। अंग्रेजों से परास्त शुजाउद्दौला बाया बुंदेलखंड फर्रुखाबाद आया तो उसका अभूतपूर्व आदर सत्कार किया गया। नवाब को बताया गया कि शुजाउद्दौला दिल्ली सल्तनत के पूर्व वजीर का पुत्र है, जिसने आपके पांचों भाइयों को इलाहाबाद में कत्ल करवा दिया था। नवाब अहमद खां ने कहा, कौम बंगश दगाबाज नहीं बल्कि बहादुरी का मैदान जंग है। यह अहमद खां के उच्च विचारों सहृदय वीर योद्धा के उद्गार थे। 27 जुलाई 1771 में अहमद खां का देहांतवास हो गया। उसकी समाधि आज भी बाहिस्त बाग में स्थित है। अपने अगले अंक में किसी अन्य विषय पर बात करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें व बेल बटन दबा दें।